हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं khajoor यानी डेट से मिलने वाले आठ अमेजिंग और proven health benefits के बारे में। वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा दोस्तों कि अगर आप कोई डायबिटिक पेशेंट हैं तो क्या आप khajoor खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, क्योंकि अक्सर डायबिटिक लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि पता नहीं उनके लिए khajoor अच्छा है या बुरा है। तो इस चीज़ को भी इस वीडियो में हम टैकल करेंगे और जानेंगे कि क्या आप इसको ले सकते हैं या नहीं अगर आप डायबिटिक हैं तो। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, khajoor एक बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस फ्रूट है। अगर आप इसको रेगुलर खाते हैं तो इससे आपको बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिशनल सब्सटेंसेस हैं जो कि रेगुलरली मिलते रहते हैं, जैसे कि dates के अंदर फाइबर होता है, पोटेशियम होता है, आयरन होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, मैग्नीज होता है और विटामिन बी सिक्स होता है और बहुत सारा प्रोटीन भी इसके अंदर पाया जाता है। ये सभी चीज़ें अगर आप रेगुलरली लेते रहेंगे khajoor की मदद से तो क्योंकि एक तो ये नेचुरल हैं तो कोई नुकसान आपको नहीं होता है और आपको अलग से कोई भी और सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं होती है, और ये सभी चीज़ें आपकी हेल्थ एंड वेलबींग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर आप अपने आप को लॉन्ग रन में हेल्दी रखना चाहते हैं, अपने आप को रोज़मर्रा की छोटी-छोटी बीमारियों से, मौसम बदलते समय जो इन्फेक्शंस होते हैं उनसे बचाना चाहते हैं और अपने आप को यंग बनाए रखना चाहते हैं, तो ये सभी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों, khajoor एक बहुत ही अच्छा नेचुरल स्वीटनर है जो कि रिप्लेस कर सकता है आपकी रोज़मर्रा में इस्तेमाल की जाने वाली शुगर को। यानी अगर आप कोई ऐसे इंसान हैं जो कि शुगर को क्विट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि अपने खाने में शुगर ना लें, तो उसको सब्सटीट्यूट करने के लिए dates एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। dates के अंदर क्योंकि दोस्तों फ्रक्टोज़ होती है और फ्रक्टोज़ एक स्वीटनर है, एक ऐसी नेचुरल शुगर है जो कि फ्रूट्स के अंदर पाई जाती है। तो अगर आप इसको रेगुलरली लेंगे तो इससे आपको जो मिठास है वो तो मिलती रहेगी, लेकिन इस मिठास के साथ साथ आपको बहुत सारा nutrition भी मिलेगा, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया dates के अंदर बहुत सारा nutrition होता है, फाइबर होता है और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। तो ये सभी चीज़ें आपको वाइट शुगर के अंदर नहीं मिलती हैं, क्योंकि वाइट शुगर एक एम्प्टी कैलोरी है, उसके अंदर सिर्फ कैलोरी के अलावा कोई भी nutrition नहीं होता है। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं dates को as a substitute to sugar, तो उसके लिए आप इसका पेस्ट बना सकते हैं। यानी थोड़ा सा आप डेट ले लीजिए, डेट की गुठली निकाल लीजिए और उसमें पानी मिला के आप एक जार के अंदर उसको डाल के ब्लेंड कर लीजिए। जब ये थिक पेस्ट आपका बन जाए तो इसको आप स्टोर कर लीजिए और इसको हमेशा जब भी आपको यूज़ करना हो शुगर के बदले तो वन इस टू वन का रेशियो आप इसका रखिए। यानी मान लीजिए कोई डेजर्ट आप बना रहे हैं या कोई ऐसी चीज़ आप बना रहे हैं जिसके अंदर आपको एक कप शुगर डालनी थी, तो आप उस एक कप शुगर के बजाय एक कप इस पेस्ट को अगर डालेंगे तो आपको करीब करीब उतनी ही मिठास उससे मिल जाएगी और जो शुगर से नुकसान हो सकता था आपकी बॉडी को वो नहीं होगा और बहुत सारा nutrition भी आपको मिल जाएगा।
दोस्तों, khajoor का रेगुलर इस्तेमाल करने से आपकी बोन हेल्थ भी इम्प्रूव होती है। khajoor के अंदर फास्फोरस, कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा होता है और ये सभी मिनरल्स बहुत ही एसेंशियल होते हैं आपकी बोन हेल्थ के लिए। जो बोन की मैट्रिक्स होती है, यानी जो बोन का मेन सब्सटेंस होता है, वो इन्हीं चीज़ों से बनता है और अगर इनकी कमी आपकी बॉडी के अंदर हो जाएगी तो उसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस जैसी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो अगर आप रेगुलरली इसको इस्तेमाल करते रहेंगे dates को, तो उसकी वजह से ये सभी मिनरल्स भी आपको नेचुरल सोर्स से मिलते रहेंगे और उसकी वजह से आपकी जो बोन की हेल्थ है वो भी अच्छी बनी रहेगी। ख़ास तौर से अगर आपकी एडवांसिंग एज है, 40 प्लस आपकी एज है या 45 प्लस आपकी एज है, और ख़ास तौर से अगर आप कोई लेडी हैं, क्योंकि लेडीज़ के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस होने की जो चांसेस होते हैं वो सबसे ज़्यादा होते हैं, तो उस केस में आपको dates को रेगुलर ज़रूर खाना चाहिए, जिससे आपकी जो बोन डेंसिटी है वो बनी रहे और आपके अंदर फ्रैक्चर्स होने का ख़तरा या जॉइंट पेन्स होने का ख़तरा या बोन से रिलेटेड अलग-अलग जो प्रॉब्लम्स हमें हो सकती हैं उम्र के साथ-साथ, वो होने का ख़तरा भी कम हो जाए। दोस्तों, khajoor आपको कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं। khajoor एक ऐसा फ्रूट है जिसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल नहीं होता है, फैट्स बिल्कुल नहीं होते हैं और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। और ये सभी चीज़ें जो हैं एक ऐसी कॉम्बिनेशन बनाती हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती है। तो अगर आपका एलडीएल कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है या टोटल कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है या ट्राइग्लिसराइड्स आपके अंदर बढ़े हुए हैं, तो इन सभी केसेस में आप khajoor को इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी मदद से अपने कोलेस्ट्रॉल को काबू में कर सकते हैं। अगर आप अपनी स्किन को हेल्दी बनाना चाहते हैं, अपनी स्किन को ज़्यादा ग्लोइंग और जवान बनाए रखना चाहते हैं, तो उसके लिए dates एक बहुत ही अच्छी चीज़ हो सकती है। जो लोग रेगुलर dates को इस्तेमाल करते हैं उनकी स्किन इलास्टिक होती है ज़्यादा। इलास्टिक का मतलब है ज़्यादा तनी रहती है, ज़्यादा टोन में रहती है। इसके साथ साथ dates को रेगुलर इस्तेमाल करने से आपकी स्किन का कलर भी फेयर होता है, स्किन का ग्लो भी बढ़ता है और स्किन के अंदर पिंपल्स या इस तरह की रिंकल्स होने की जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती हैं। अगर आप अंडरवेट हैं, दुबले पतले दिखते हैं और अपने वेट को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, हेल्दी दिखना चाहते हैं, तो आप dates को रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं। dates आपको हेल्दी तरीके से वेट गेन करने में मदद करते हैं। dates के अंदर क्योंकि नेचुरल शुगर्स होती हैं, प्रोटीन होते हैं और विटामिन्स होते हैं, और ये सभी चीज़ें वेट गेन करने में हेल्दी तरीके से आपको मदद कर सकते हैं। स्पेशली अगर आप चाहते हैं कि बहुत तेज़ी के साथ आपका वेट गेन हो और आपका जो पतलापन है वो कम हो जाए, तो आपको इसे दूध के साथ इस्तेमाल करना ज़्यादा अच्छा होता है। एक गिलास दूध के साथ करीब पाँच से लेकर सात khajoor आप रोज़ाना अगर खाएंगे, ऐसे डायरेक्टली भी खा सकते हैं या फिर इसका शेक भी बना सकते हैं। शेक काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है तो उसको भी बना के आप ले सकते हैं। तो इस तरह से दूध के साथ अगर इसको आप लेंगे तो उससे आपको ज़्यादा अच्छे और ज़्यादा जल्दी बेनिफिट्स मिलेंगे और आपका वेट बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएगा।
khajoor आपके ब्रेन फंक्शन को भी इम्प्रूव करते हैं, यानी आपके जो दिमाग के कार्य करने की क्षमता है, उसकी जो प्रोडक्टिविटी है, एफिशिएंसी है, उसको एनहांस करते हैं। अब जो लोग रेगुलर इस्तेमाल करते हैं उनका ब्रेन तो अच्छे से फंक्शन करता ही है, लेकिन अगर दोस्तों आपकी उम्र बढ़ रही है और बढ़ती उम्र के साथ आपके ब्रेन के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपको मेमोरी प्रॉब्लम आ रही है, या फिर आपके अंदर अल्जाइमर्स डिजीज़ होने का ख़तरा है, अगर आपकी फैमिली में किसी को अल्जाइमर्स था तो उस केस में, तो इन सभी केसेस में भी आपको dates के रेगुलर इस्तेमाल करने से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, काफ़ी प्रोटेक्शन मिलता है। अब आप पूछेंगे कि ये प्रोटेक्शन कैसे मिलता है। देखिए, अगर आप dates रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से आपके ब्रेन के अंदर इन्फ्लामेशन होने के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं और ब्रेन के अंदर प्लैक फॉर्मेशन जो होता है उसकी प्रोग्रेस को भी कम करता है dates. जब आपकी ब्रेन के अंदर प्लैक फॉर्मेशन नहीं होगा और इन्फ्लामेशन कम होगा तो उसकी वजह से अल्जाइमर्स जैसी डिजीज़, जो कि एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है जिसके अंदर आपका ब्रेन जो है वो सिकुड़ जाता है, उसके होने के चांसेस कम हो जाते हैं और उम्र के साथ आपका जो दिमागी संतुलन है वो ज़्यादा अच्छा और हेल्दी बना रहता है और आपको इस तरह की अलग-अलग न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स या ब्रेन से या मानसिक रोग से संबंधित जो प्रॉब्लम्स है वो होने का ख़तरा भी कम हो जाता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के लास्ट फ्यू वीक्स में अगर dates का इस्तेमाल किया जाए लेडीज़ के द्वारा तो उससे नेचुरल लेबर होने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, यानी सिजेरियन होने के चांसेस कम हो जाते हैं और नॉर्मल बर्थ होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। क्योंकि स्टडीज़ में ये पाया गया कि अगर लास्ट फ्यू वीक्स में dates का इस्तेमाल करती हैं लेडीज़ तो उसकी वजह से सर्वाइकल डायलिटेशन जो है वो काफ़ी आसानी से हो जाता है। सर्वाइकल डायलिटेशन का मतलब है कि जो बच्चेदानी का मुंह है वो उसको खुलने में और रिलैक्स होने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है और इसकी वजह से एक तो नॉर्मल लेबर होती है और नॉर्मल बर्थ होती है और जो लेबर के दौरान पीड़ा होती है, दर्द होता है और टाइम होता है वो भी कम हो जाता है। इसी के साथ साथ अगर हम मर्दों की बात करें तो अगर मर्द रेगुलर इस्तेमाल करते हैं dates का तो उसकी वजह से उनका स्पर्म काउंट भी बढ़ जाता है। यानी अगर आपके स्पर्म्स कमज़ोर हैं या कम हैं या उनके अंदर मोटिलिटी कम है तो उस केस में आप dates को रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन में काफ़ी ज़माने से ये माना जाता है कि dates जो हैं आपकी सेक्सुअल स्ट्रेंथ को भी बढ़ाते हैं और अब कुछ स्टडीज़ से भी ये बात प्रूव हो चुकी है। तो अगर आपको कोई सेक्सुअल वीकनेस है, आप कोई मेल हैं या फिर आपके अंदर शुक्राणुओं की कमी है या फिर स्पर्म के अंदर मोटिलिटी की कमी है तो उस केस में भी आपको khajoor ज़रूर खाने चाहिए। दूध के साथ अगर आप खाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है, बट अगर दूध से नहीं लेते हैं या आप चाहते हैं कि आपका वेट ना इंक्रीज़ हो तो उस केस में आप डायरेक्टली भी khajoor खा सकते हैं। या आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपकी सेक्सुअल स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज़ करने के लिए और आपके स्पर्म को बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों, ये तो बात हुई कि क्या-क्या बेनिफिट्स आपको dates खाने से मिलते हैं। अब बात करते हैं कि क्या अगर आप डायबिटिक हैं तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं।
अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब मैं डायबिटिक हूँ, क्या मैं khajoor खाऊँ या नहीं खाऊँ? तो मेरा जवाब होता है कि अगर आप एक दिन में दो से तीन khajoor खाते हैं तो उस केस में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि khajoor का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो लो होता है, यानी ये आपकी ब्लड शुगर को एकदम से नहीं बढ़ाती है, बहुत धीरे धीरे सस्टेन्ड तरीके से आपकी ब्लड शुगर जो है वो बढ़ती है और उसको कंट्रोल करना आपकी बॉडी के लिए आसान होता है। तो अगर आप एक दिन में दो से तीन khajoor खाते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायबिटिक हैं तब भी आप इसको आराम से ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खाएंगे तो क्योंकि इसके अंदर कैलोरीज बहुत ज़्यादा हैं तो उससे क्या होगा कि एक तो आपकी ब्लड शुगर बढ़ने का ख़तरा बढ़ जाएगा। दूसरी चीज़ ये कि अगर आप अपना वेट मेंटेन रखना चाहते हैं, आप कोई ऐसे इंसान हैं जो कि हेल्थ कॉन्शियस हैं या वेट कॉन्शियस हैं, तो उस केस में आपको ज़्यादा नहीं इसको लेना चाहिए। मॉडरेशन में डेफिनेटली आप इसको ले सकते हैं, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप इसको लेना शुरू कर देंगे तो उससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। इसी के साथ अगर आपके कुछ कमेंट्स हैं या कुछ थॉट्स हैं जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं या आप मुझे बताना चाहते हैं कि किस तरह की कंटेंट, किस तरह की वीडियोस आप आने वाले समय में देखना चाहते हैं, तो अपने थॉट्स भी हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिए। मैं आपके सभी कमेंट्स को पढ़ता हूं, बट अनफॉर्चुनेटली सभी का जवाब टाइम की कमी की वजह से नहीं दे पाता हूं। तो अगर आपको अपने कमेंट का जवाब नहीं मिल रहा है तो प्लीज़ मायूस ना हो, मुझे माफ़ करें, क्योंकि टाइम की शॉर्टेज की वजह से हर किसी का सवाल का जवाब देना मुश्किल होता है। बट हाँ, मैं क्योंकि सभी कमेंट्स को पढ़ता हूँ और कोशिश करता हूँ कि उसमें से कोई अगर अच्छा इंपॉर्टेंट कमेंट है या कोई ऐसा अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसको आने वाले समय में हम लेके वीडियो बना सकते हैं तो उसको मैं ज़रूर कंसीडर करता हूँ। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.